हाँ जी, अब बात करते हैं हम लोग COVERD INTEREST ARBITRAGE। सर ये COVERD INTEREST ARBITRAGE एक्चुअल में क्या है ये समझना थोड़ा सा, क्योंकि अभी अभी आईआरपी किया है तो उसी का मुझको यूज करना है। आ, पर वही है कि मैं आपको बहुत आराम से समझाऊं। सर पॉसिबिलिटी क्या है क्वेश्चंस आने के, आर्बिट्रेज के पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा है, इसलिए आपको ये जो टॉपिक है अच्छे से करना पड़ेगा। सर ये लिखा क्या हुआ है, ये क्या लिखा हुआ है ये आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, हम बाद में डिस्कशन करेंगे। पहला काम है एक एग्जाम्पल उठाते हैं, उस एग्जाम्पल में भले ही टाइम लग जाए, भले ही आधा घंटा लग जाए, डजेंट मैटर, पर एक बार अच्छे से समझ में आ गया ना, दुनिया का कोई भी क्वेश्चन आ जाए COVERD INTEREST ARBITRAGE का नाम से ही ऐसा लग रहा कवर्ड, तो आपसे बन जाएगा, ये मेरी गारंटी है। बस मुझे आपका टाइम चाहिए और सर कम से कम 15 से 20 मिनट लगेगा एक ही एग्जाम्पल को करने में, कॉन्सेप्ट समझने में। ठीक है जी, ठीक है सर। तो एग्जाम्पल रहा आपके सामने, एग्जाम्पल नंबर 57। अ, बिल्कुल नॉर्मल सा एग्जाम्पल दिख रहा है। स्पॉट रेट वन ई स्पॉट रेट दे रखा है रुपीस पर डॉलर, और 1 ईयर फॉरवर्ड रेट दे रखा है, ये भी रुपीस पर डॉलर। ये आप जो निकालते हो ना फॉरवर्ड रेट वो नहीं है, मतलब आईआरपी के हिसाब से नहीं है। जब आप स्टॉक एक्सचेंज के पास बात करने गए कि डॉलर का रेट क्या चल रहा है, डॉलर का रेट क्या चल रहा है एक साल के लिए, तो उन्होंने बताया कि डॉलर का रेट चल रहा है 61.50, कोई दिक्कत नहीं है इसमें, ठीक है। इंटरेस्ट रेट दे रखा है इंडिया का 12%, यूएस का 8%, ठीक है। Calculate arbitrage gain if you can borrow rupees 60 lakh और डॉलर 1 लाख। सबसे पहला काम क्या है, पूरी पूरी बात करूं, यस सर, हम क्या सीख रहे थे, हम सीख रहे थे आईआरपी। शुरू से स्टार्ट करूं, आईआरपी का मतलब क्या होता है सर? आईआरपी का मतलब होता था Interest Rate Parity। पैरिटी का मतलब सर दोनों, पैरिटी का मतलब बराबर, तो सर क्या बराबर, क्या बराबर, ये इंपॉर्टेंट था। तो हमने क्या कहा था, टाइम लगेगा सर, लिखते हो तो बहुत अच्छी बात है, पर जो लिखोगे वो आपके काम नहीं आने वाला, तो पहले सुन लेना अच्छे से। मैंने कहा मान लो एक पर्सन है, याद करवा रहा हूँ, ये मैंने डिस्कस किया था जब आईआरपी समझाया था, पर फिर से डिस्कस कर लेता हूँ। टाइम की ऐसी कोई पाबंदी नहीं है कि मैंने कहा ये खत्म होना चाहिए तो आराम से समझना, बस पास होना भाई, टाइम वाइम तो हो जाएगा। ठीक है सर। राम के पास दो ऑप्शन है, या तो वो इंडिया में इन्वेस्ट करे या तो वो यूएस में इन्वेस्ट करे। सर उसके पास पैसे कितने हैं? उसके पास अभी साठ लाख रुपए, मान लो साठ लाख रुपए, और मान लो इंडिया का रहने वाला है, ठीक है। यूएस में कौन सी करेंसी चलती है सर? यहाँ चलता है डॉलर और इंडिया में यहाँ चलता है रुपीस, ठीक है सर। अब सवाल ये है कि अगर साठ लाख रुपए राम इन्वेस्टमेंट करे कहाँ? इंडिया में, तो एक साल बाद, एक साल के लिए ही तो इन्वेस्टमेंट करना है ना, यस, एक साल बाद बारह परसेंट इंटरेस्ट मिलेगा, तो टोटल मिलाकर आज पैसा लगाता है राम इंडिया में साठ लाख रुपए इन्वेस्टमेंट करता है, तो एक साल बाद कितना पैसा हो जाएगा टोटल मिलाकर? तो सर ये हो जाएगा rupees sixty lakh into one point one two, ठीक, समझ रहे हो ना वन पॉइंट वन टू का मतलब? यस सर, ठीक है। यूएस में इन्वेस्ट करना है तो यूएस में क्या रुपीस इन्वेस्टमेंट हो सकता है? नहीं। अगर आपको वहाँ इन्वेस्टमेंट करना है तो सबसे पहले रुपया देकर बैंक से डॉलर खरीदना पड़ेगा। और रेट क्या चल रहा है सर? रेट चल रहा है, आज कन्वर्ट कराना पड़ेगा ना, तो सर रेट चल रहा है साठ रुपए। It means, it means कि रुपीस सिक्सटी लाख जो है पहले उसको कन्वर्ट, सर यहाँ तो लिखा है ना कि एक लाख डॉलर इन्वेस्टमेंट कर सकते बेटे, वो बाद में ना मैं वो समझाऊँगा, अभी थोड़ा रुक तो जाओ सर। नहीं एक लाख डॉलर लिखो ना, चलो वो भी लिख देता, ये लो खुश, इसको भी हटा दिया। एक लाख डॉलर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, तो मैं यहाँ लिख लेता हूँ एक लाख डॉलर इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है, ठीक है। और उस पे इंटरेस्ट कितना मिलेगा सर? उस पे इंटरेस्ट मिलेगा आठ परसेंट। आठ परसेंट को क्या हम वन पॉइंट जीरो एट लिख सकते हैं? यस। बताओ राम को कहाँ इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, इंडिया में या यूएस में? कहाँ इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, इंडिया या यूएस? आराम से सोचना सर। कंपैरिजन कैसे हो सकता है? हाँ मैं भी तो ये बोल रहा हूं, यहां जो आएगा वो तो डॉलर्स में आएगा, यहां जो आएगा वो तो रुपीस में आएगा, कंपैरिजन कैसे कर सकते? तो कंपैरिजन के लिए हमें और एक काम करना पड़ेगा।
हम ये मान के चलेंगे, हम ये मान के चलेंगे कि राम क्योंकि इंडिया का रहने वाला मान लो, तो वो जो डॉलर्स मिलेगा कब मिलेगा, एक साल बाद, उसको वो कन्वर्ट करेगा किसमें, रुपीस में, और किस रेट पे, क्या वो रेट हमें आज पता लग सकता है? यस। और उसको कौन सा रेट बोलते हैं, उसको बोलते हैं फॉरवर्ड रेट। अगर ये रेट पर डिपेंड करता है कि हमें कहाँ इन्वेस्टमेंट करना है। सुना ध्यान से, यहाँ की बैंक में कितना इन्वेस्टमेंट करना, साठ लाख। सर बैंक भी बना ही दो ना तो मजा आएगा। चलो बैंक भी बनाई, मैंने कहा ना धीरे समझाऊँगा, अच्छे से समझाऊँगा, एक बार में बात समझ में होगी। ये कौन सी बैंक है, इंडियन बैंक, और यहाँ साठ लाख रुपए जमा कर सकते हैं, या तो यहाँ वाली बैंक पर सवाल ये, यहाँ भी पैसा जमा कर सकते हैं, यहाँ कितना परसेंट है, आठ परसेंट, और यहाँ कितना परसेंट है, बारह परसेंट। बस दिक्कत यह है कि जब पैसा निकालोगे एक साल बाद तो डॉलर मिलेगा एक लाख आठ हजार, उसको हमें कन्वर्ट करना पड़ेगा किसमें, रुपीस में। तो कॉन्ट्रैक्ट कब करेंगे, कॉन्ट्रैक्ट आज करना पड़ेगा, और बैंक के साथ। सर बैंक कहाँ है, सर ये कौन सी बैंक है जहाँ से मुझे फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करना है, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट। और मैं इससे पूछ रहा हूं कि बताओ बैंक, एक साल बाद मैं जब एक लाख डॉलर लेकर आऊंगा, क्या ये पक्का मालूम है कि एक साल बाद आपको एक लाख डॉलर मिलेगा? हाँ जी। ये बैंक है ना, ये बैंक बोल रही है कि हम आठ परसेंट इंटरेस्ट देंगे, तो आप इसको कैसे मना कर सकते हो? ठीक है सर, तो यहां से तो हमें एक लाख डॉलर ही मिलेगा, इसमें कोई शक की बात नहीं। और हमें ये मालूम है, यहाँ की बैंक से भी पूछ रहे, बैंक बैंक झूठ मत बोलना, बस ये बताओ अगर हम साठ लाख रुपए आज जमा करें तो बोले बारह परसेंट देंगे ना भाई, क्यों समझ, क्या समस्या आपको? बोले ठीक है। मतलब हमें ये पक्का लग गया कि यहाँ से हमें साठ लाख प्लस ट्वेल्व परसेंट मिलेगा, ये भी पक्का हो गया कि यहाँ से एक लाख डॉलर, एक लाख आठ हजार डॉलर मिलेगा। बस क्वेश्चन इतना सा है कि यहाँ जो एक लाख आठ हजार डॉलर मिलेगा वह इस बैंक में, इस बैंक में जो डॉलर मिलेगा हम बेचेंगे तो ये हमें बदले में कितना रुपया देगा, मतलब रेट जानना चाहते हैं। और कॉन्ट्रैक्ट कब करना है, कॉन्ट्रैक्ट आज करना है, और बैंक से ये बात करने की हम बेचेंगे तो कितना मिलेगा। यहां तक बात क्लियर कट हो चुकी है, बार बार रिपीट इसलिए किया है, ठीक है। तो सर दिया तो है ना सर यहाँ, बेटे वो क्या दिया वो बाद में समझेंगे ना, अभी आप उस एग्जाम्पल पे मत जाओ, अभी मैं कुछ कहना चाहता हूँ। बैंक बोलती कि ठीक है आप बोलो, आप, मैंने कहा रुक जाओ बैंक रुक जाओ, मैं अब अपना जुगाड़ लगा रहा हूँ। मैं क्या सोच रहा हूँ भाई, कम से कम, कम से कम मुझे कितने रेट पे मेरा डॉलर बिकना चाहिए। मैं क्या सोच रहा हूँ, कितने रेट पे मेरा डॉलर बिकना चाहिए एक साल बाद। तो राम ये सोच रहा है काश ये दोनों बराबर हो।
मतलब साहब क्या कहना चाहता, राम क्या सोच रहा? राम ये सोच रहा है सर ये तो डिस्कशन किया है हमने आईआरपी, हाँ किया है, पर मैं जानता हूं आप भूल गए होंगे, इसलिए मैं चर्चा कर रहा हूं। तो सर राम ये कह रहा है कि भाई जो मुझे इंडिया में मिलता वही मुझे यूएस में मिल जाए, कम से कम ये दोनों इक्वल हो। काश ऐसा रेट पता लग जाए, काश ऐसा रेट पता लग जाए कि ये और ये दोनों इक्वल आ जाए, Interest Rate Parity, पैरिटी मतलब बराबर हो जाए। क्या इक्वेट कर सकते हैं इन दोनों को? हाँ सर, बहुत सारे तरीके आपने तो बताया सर, आपने एक रेट बताया जिसका नाम है फॉरवर्ड रेट। वैसे तो इसी इक्वेशन को अगर सॉल्व करो तो आ जाएगा, पर मैंने एक फॉर्मूला बताया था फॉरवर्ड रेट का। क्या बताया था? F S one plus R A one plus R. ये फॉर्मूला डिराइव कैसे हुआ था? यहीं से हुआ था, ठीक है, हो चुकी है ये चर्चा। फॉर्मूला कैसे डिराइव हुआ मुझसे मत पूछना, ये मैं आईआरपी में डिराइव करके बता, सारी चीजें समझा चुका हूं। सर एफ क्या है रखना है, बेटे एफ क्या रखना है ये इंपॉर्टेंट नहीं है, एफ क्या होना चाहिए ये निकालना है। सर एफ दिया है ना, वो वाला एफ से मुझे मतलब नहीं है, एक्चुअल बैंक क्या कोट कर रहा है इससे मुझे अभी कोई मतलब नहीं है, ठीक है सर। तो एफ सोचेंगे, एस, एस का मतलब स्पॉट रेट 60, और यहां रुपया तो ऊपर रुपया का रेट आएगा कितना सर 1.12, और नीचे क्या जाएगा 1.08। ये फॉर्मूला यहीं से डेराइव हुआ है, फिर भी एफ निकालते हैं, 60 into one point one two divided by one point zero eight, तो आंसर आ गया 62.2। इसका मतलब है कि अगर यहाँ रेट 62.22 होता ही तो है 60 into one point one two divided by one point zero eight, 62.22। अगर सर, अगर हम यहाँ 62.222 लिखे तो इधर से जो पैसा मिलेगा और इधर से जो पैसा मिलेगा दोनों बराबर रहेगा। हाँ जी सर, करके देखिए कि आप पे कैसे विश्वास करें, मत करो। हालांकि मैं जानता हूं कि ये इसी को इक्वेट करने से आया है फॉर्मूला, पर फिर भी अगर यहाँ तो सर 60 लाख इंटू 1.12, तो सर यहाँ हो रहा है total rupees sixty seven lakh twenty thousand is equal to होना चाहिए एक lakh into one point zero eight into sixty two point two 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 ले रहा हूँ ताकि फ्रैक्शन इक्वेट हो जाए। सर यहाँ भी sixty seven lakh twenty thousand हो गया, ठीक। हाँ बोलो। हाँ मतलब, मतलब ये हुआ कि किधर भी इन्वेस्टमेंट करो, चाहे इंडिया में करो चाहे यूएस में करो, कोई फर्क नहीं पड़ता, दोनों एक बराबर है। हालांकि यहाँ रेट आपको ज़्यादा दिख रहा है 1.12, 12%, और यहाँ रेट कम दिख रहा है। वैसे तो मेरा दिल क्या कर रहा है इंटरेस्ट को देखते हुए, अगर सिर्फ इंटरेस्ट को देखते हुए तो मेरा दिल कर रहा है कि यहाँ इन्वेस्टमेंट कर लेना चाहिए इंडिया में, क्योंकि इंडिया में रेट ऑफ इंटरेस्ट ज़्यादा है। अब हमें ये देखना है कि हमारे हिसाब से हमें बहुत चीज़ें पक्का पक्का पता है, हमें ये पता है कि 1.08 मिलेगा, हमें ये पक्का मालूम है कि हमें डॉलर एक लाख आठ हजार मिलना ही मिलना है। डॉलर एक लाख आठ हजार कब मिलना है? एक साल बाद। बस हमारे हिसाब से रेट कम से कम ये होना चाहिए, तो हम यहाँ इन्वेस्टमेंट करने को तैयार हो जाएंगे। ये एक्चुअल फॉरवर्ड रेट नहीं है, ये हमने निकाला है। और किसकी मदद से निकाला था ये फॉरवर्ड रेट? सर आईआरपी के हिसाब, Interest Rate Parity के हिसाब। और हमने पेपर में रेट निकाला, हाँ यार 62.22 से कम नहीं होना चाहिए, और हम अब किसी को बता नहीं रहे, और हमने वो रेट जेब में रख लिया। हमने कहा अब जाते हैं बैंक, और बैंक से पूछते हैं आपके यहाँ फॉरवर्ड रेट क्या चल रहा है, हमने कितना, हमारे हिसाब से कितना होना चाहिए, 62.22 से कम नहीं होना चाहिए, तभी यहाँ इन्वेस्टमेंट करें। हम पहुंचे बैंक और बैंक से पूछे कि आपके यहाँ रेट क्या चल रहा है, और उन्होंने जवाब दिया कि हमारे यहाँ 61 पॉइंट, कौन सा रेट हो गया भाई, गड़बड़ हो गया क्या, 61.5 चल रहा है। मैंने कहा पागल हो बैंक, 61.5 बोलो, यहां 62.22 से ज्यादा होता तो इन्वेस्टमेंट करते, तो बताओ कहां इन्वेस्टमेंट करेंगे? यहां इन्वेस्टमेंट करेंगे इंडिया में। यहां इन्वेस्टमेंट करोगे तो भाई इतना नहीं आएगा, अगर यहां मल्टीप्लाई करोगे 61.5 से तो गड़बड़ है फिर तो। सर अगर ये रेट ये नहीं होता, अगर ये होता 63 तो फिर क्या करते, तो फिर मैं यहां इन्वेस्टमेंट करता। बात समझ में आ रही है? सवाल बस इतना ही है कि इन्वेस्टमेंट कहाँ करना है, और इसके पीछे बहुत सारी बातें हैं, पर अभी मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक से समझना। अभी तक ये समझ में आया, अभी तक क्या समझ में आया? अभी तक ये समझ में आया कि हमने एक रेट निकाला आईआरपी के हिसाब से 62.222।
ठीक है। अगर ये जो रेट है जो दिख रहा है, इस रेट, यही रेट होना चाहिए बैंक में, एक्चुअल फॉरवर्ड रेट भी यही होना चाहिए। ये एक्चुअल नहीं है, ये एज पर आईआरपी है। पर अगर actual forward rate, actual forward rate, ये जो रेट निकाला, इसको आप थियोरेटिकल फॉरवर्ड रेट भी बोल सकते हो, डजेंट मैटर। ये जो एक्चुअल रेट है और ये जो थियोरेटिकल रेट है अलग, ये अलग अलग है, तो हम ये डिसाइड कर सकते हैं आसानी से कि हमें इन्वेस्टमेंट यूएस में करना चाहिए कि इन्वेस्टमेंट इंडिया में करना चाहिए। यहां तक क्या बातें क्लियर हो चुकी है आपको? यस। अब मैं आ रहा हूं आर्बिट्रेज पे। तो सर आईसीएआई ऐसे करता है, मैंने अभी आईसीएआई क्या करता है इस मैटर पे तो मा-, बात ही नहीं किया। आईसीएआई क्या करता है इस मैटर पे मैं अभी चर्चा करूंगा धीरे से, मैंने कहा ना मुझे टाइम चाहिए। सर ठीक है, पंद्रह मिनट तो आपने निकाल दिया, बस पंद्रह, पंद्रह मिनट और लगेगा, मैं पूरी बातें क्लियर कर दूंगा। हम्म, अब, अब मैं आर्बिट्रेज वाली बात करने वाला हूं, ठीक से समझना। अगर बैंक कहता है सिक्सटी थ्री रेट है, अगर बैंक कहता है सिक्सटी थ्री रेट है तो सुनो ध्यान से, मैंने कहा रेट सिक्स पक्का ना बैंक, बोले पक्का ना सिक्सटी थ्री, तो मुझे एक बात पक्का हो गया कि यहां मैं इन्वेस्टमेंट करूंगा। रेट ज्यादा भाई, अगर यहां मैं सिक्सटी थ्री से मल्टीप्लाई करूंगा तो मुझे मालूम है इधर ज्यादा आने वाला है, और जिधर ज्यादा उधर इन्वेस्ट ना यार, तो मैंने कहा यहां इन्वेस्टमेंट करूंगा क्योंकि फॉरवर्ड रेट ज्यादा है, इधर इन्वेस्टमेंट करूंगा। यहां तक ठीक है, ठीक है सर, क्योंकि ये जो एक लाख आठ हजार सिक्सटी थ्री से मल्टीप्लाई इधर ज्यादा आएगा। मेरे पास कितना रुपया है सर? आपके पास तो साठ लाख रुपए है, तो साठ लाख रुपए एक काम करो ना सर, साठ लाख रुपए है तो आप डॉलर खरीद लो। मैंने कहा रुक जाओ, याद करो स्टोरी। मैंने अपने एम्प्लॉय को बुलाया, मेरे पास रखा हुआ था साठ लाख रुपए। मैंने कहा सुनो इधर आओ, इधर आओ, मैं राम हूं। मैंने कहा एम्प्लॉय इधर आओ, ये साठ लाख रुपए रखो और घर जाओ। बोले घर क्यों जाए सर, सुनो सर सा-, साठ लाख रुपए करो ना आप यहाँ इन्वेस्टमेंट। मैंने कहा घर तो जाओ, मैं बिना पैसे के कमाई करके दिखाता हूँ। मेरे एम्प्लॉय को विश्वास नहीं हुआ, बोले पक्का? मैंने कहा हाँ, मैं पहले पूरा खाली होना चाहता हूँ और फिर कमाई कर लूंगा। बोले अच्छा चलो ठीक है। मैंने साठ लाख रुपए पहुंचा दिया घर, ठीक है। यहाँ की बैंक गया, अब सुनना ध्यान से, मुझे मालूम है कि इधर इन्वेस्टमेंट करना है, इधर थोड़ा सा यहाँ की बैंक गए। मैंने कहा बैंक बैंक सुनो ना, उधार मिल सकता है क्या? बोले मिल जाएगा। कितने साल के लिए? मैं एक साल के लिए उधार चाहिए। तो बोले रेट ऑफ इंटरेस्ट है बारह परसेंट। यहां एक दिक्कत हो सकती है आपको कि सर ये इन्वेस्टमेंट का रेट है कि बोरोइंग का रेट है। अभी एक मान के चलो इन्वेस्टमेंट और बोरोइंग वाला भी मैं आपको करवा दूंगा, आप उसकी चिंता मत करो वक्त आने पे। पर ऐसा क्वेश्चन इन्वेस्टमेंट और बोरोइंग वाला आया नहीं है, तो प्लीज आप ज्यादा दिमाग में चलाओ कि सर बोरोइंग रेट और इन्वेस्टमेंट रेट अलग-अलग होता होगा तो क्या होगा, बाद में देखेंगे, अभी काम की चीज।
बोले बारह परसेंट पे उधार ले लो भाई, आपकी मर्जी है। राम से बैंक बोल रहा आपकी मर्जी है, इंडियन बैंक। बोले बारह परसेंट पे आप इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हो, बारह परसेंट पे आप बोरोइंग भी कर सकते हो। मैंने कहा गुड। मैंने कहा मैं बोरोइंग करना चाहता हूँ। क्यों बोरोइंग कर रहे हो? क्योंकि मैं अपना पैसा नहीं लगाना चाहता, मुझे एक चीज दिख गई कहा आपको कि इधर इन्वेस्टमेंट करने से फायदा, यही तो दिखना था और ये दिख गई है। ठीक है, ठीक है सर, यहाँ तक बात समझ में आई। हमने कहा अगर मैं आपसे बोरोइंग करता हूँ प्लीज बैंक आप बता सकते हो एक साल बाद मुझे कितना चुकाना पड़ेगा? उन्होंने कहा sixty seven lakh twenty thousand with interest. मैंने कहा प्लीज इसमें तो कुछ चेंज है। बोले कोई चेंज नहीं होगा भाई, इतना ही चुकाना पड़ेगा बस, इससे एक रुपया ज्यादा नहीं। मैंने कहा thank God. क्या आज ही मुझे पता लग गया कि मुझे एक साल बाद sixty seven lakh twenty thousand चुकाना पड़ेगा? हाँ ठीक है सर। तो मैंने कहा ठीक है बैंक दे तो दो आप साठ लाख। बैंक ने मुझे साठ लाख रुपए दे दिया और स्पॉट रेट क्या चल रहा है? साठ रुपए, साठ रुपए स्पॉट रेट, साठ रुपए चल रहा है। ठीक है सर, ये सिक्सटी थ्री कहाँ से आया? मन से लिखा, एग्जाम्पल से कोई लेना देना नहीं। तो साठ लाख रुपए से मैंने डॉलर खरीदा और स्पॉट रेट चल रहा है, spot rate rupees per dollar rupees sixty. Sir ये बिड है कि आस्क है? फिर बेकार की बात, अभी मान के चलो यही बिड है और यही आस्क है, एक ही रेट है। ठीक सर, बिड आस्क वाला भी करवाओगे क्या प्लीज सर? ठीक है वो भी मैं करवाऊंगा, रुक के थोड़ा सा, पहले जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है वो काम करें। तो ठीक है सर, साठ लाख रुपए से हमने साठ रुपए का एक डॉलर, तो हमने एक लाख डॉलर खरीद लिया। क्यों खरीदा होगा? मुझे मालूम है कि इधर इन्वेस्टमेंट करना है। ठीक है, और एक लाख डॉलर लेकर हम यूएस की बैंक में गए और बैंक वाले से कहा बैंक बताओ पक्का कितना परसेंट, अगर आप बोले आठ परसेंट, मैंने कहा छोड़ो आठ परसेंट, ये बताओ कि एक साल बाद कितना दोगे? बोले एक लाख आठ हजार डॉलर मिल जाएगा। खुश? मैंने कहा thank you bank, वहां काम हो गया। कब कर रहा हूं ये काम? आज ही कर रहा हूं। आज मुझे दो चीज तो पक्का पक्का पता लग गई। क्या क्या पता लग गई कि मुझे sixty seven lakh twenty thousand वापस करना है एक साल बाद। मुझे आज ही ये भी पता लग गया कि मुझे एक लाख डॉलर आठ हजार डॉलर मिल जाएगा कब? एक साल बाद। बस एक चीज नहीं पता है कि एक लाख आठ हजार डॉलर बिकेगा कितने का। तो ये वाली बैंक है, मतलब bank bank forward cover forward cover, बोले हाँ कर लो। मैंने कहा डॉलर लेके आऊंगा तो, तो बोले सिक्सटी थ्री के हिसाब से बेच देना भाई, पर कॉन्ट्रैक्ट आज करना पड़ेगा। मैंने कहा कर लो। और एक कॉन्ट्रैक्ट कर लिया मैंने कि राम इस बैंक को बेच देगा डॉलर कितने के हिसाब से, सिक्सटी थ्री के हिसाब से, और कितना डॉलर, एक लाख आठ हजार डॉलर। तो मुझे ये भी पता लग गया कि एक लाख आठ हजार डॉलर मेरा 63 के हिसाब से बिक जाएगा। तो एक लाख आठ हज़ार इंटू सिक्सटी थ्री, तो यहाँ से मिलेगा मुझे sixty eight zero four thousand, ठीक। और वापस कितना करना है, इतना, तो वापस अब इतना पैसा आया मेरा सिक्स एट जीरो फोर, ठीक, इतना पैसा आया, इसमें से इस बैंक वाले को चुका दूंगा कितना sir, sixty seven lakh twenty thousand. तो सर एटी फोर थाउजेंड का क्या मेरा ARBITRAGE गेन हो जाएगा? सर ARBITRAGE का मतलब रिस्क फ्री प्रॉफिट। क्या पक्का मेरा इतना फायदा होने वाला है एक साल बाद? रिस्क है सर। रेट अगर exchange rate forward, exchange rate future में डॉलर का रेट नब्बे हो गया तो क्या फर्क पड़ रहा है, मेरा तो सिक्सटी थ्री के हिसाब से बिकेगा। सर अगर डॉलर का रेट पचास हो गया तो भी कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। क्या हर चीज मुझे आज ही के दिन पता हो गया? यस। क्या मुझे आज ही के दिन ये पता है कि मेरा एटी फोर थाउजेंड का प्रॉफिट होने वाला है? यस, आज ही के दिन पता। तो सर ऐसे में तो ये जो प्रॉफिट है ये तो रिस्क फ्री प्रॉफिट हो गया। यस, कोई रिस्क नहीं। एक बिजनेस भी करोगे तो उसमें रिस्क है, इसमें कोई रिस्क नहीं है। सर तो ऐसा तो हर कोई काम करेगा जो आप बोल रहे हो ना, तो ऐसा तो हर कोई काम, इसलिए तो ये रेट क्या है, मैं बाकी चीज़ों को चेंज नहीं कर रहा हूँ, हालांकि बाकी चीज सब चीज़ों पे इफेक्ट पड़ेगा, मैं सिर्फ फॉरवर्ड की बात कर रहा हूँ। तो हर कोई किस चीज़ का कॉन्ट्रैक्ट करेगा, बेचने का, बेचने का, बेचने का। और ये वाली बैंक जो है, ये दिख रही है ना, ये वाली बैंक, ये कहेगी यार सब लोग मेरे पास बेचने आ रहा है, इसका मतलब यार मुझे ऐसा लग रहा है मैं एक डॉलर जो है उसके ज़्यादा पैसे दे रहा हूँ, तो वो धीरे से रेट क्या कर देगा, sixty two point two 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 कर देंगे। सप्लाई ज़्यादा हो गई ना, सप्लाई, सप्लाई हर कोई डॉलर लेके आ रहा, मैं सिक्सटी थ्री दे रहा हूँ तो यार बहुत ज़्यादा दे रहा हूँ शायद, तो सिक्सटी थ्री से कम कर देंगे और सिक्सटी टू पॉइंट टू टू हो जाएगा। और फिर क्या ARBITRAGE होगा? फिर हो ही नहीं सकता, फिर तो कभी भी कहीं भी इन्वेस्टमेंट करो। ठीक है, ठीक है, इसको, इसको बोला जाता है कि यार इस अगर रेट यही है तो आईआरपी यही तो बोल रहा है, आईआरपी यही तो बोल रहा है। क्या बोल रहा है आईआरपी? आईआरपी यही बोलता है कि भाई रेट sixty two point two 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 ही होगा, कसम खा लो। अगर रेट इसके इधर उधर हुआ ना तो ARBITRAGE हो जाएगा। मतलब सर, मतलब ये एक्चुअल फॉरवर्ड रेट हमेशा इक्वल होगा थियोरेटिकल फॉरवर्ड रेट के। अगर ये रेट गड़बड़ हुआ तो ARBITRAGE हो जाएगा, और ARBITRAGE इस कदर होगा कि रेट वापस सिक्सटी टू पॉइंट टू टू होना ही पड़ेगा। This is IRP. Sir IRP क्यों समझा रहा? आईआरपी हमने डिस्कशन कर लिया, अच्छे से कर लिया जी, मुझे पता है।
अच्छा सर इसको कवर्ड INTEREST ARBITRAGE क्यों बोलते हैं? सिंपल सी बात, इंटरेस्ट तो समझ में आता है, ये समझ में आया कि इधर अगर हम इधर से उधार ले तो हमें इंटरेस्ट देना पड़ेगा sixty seven lakh twenty thousand. हमें ये भी पता है कि जो हम इन, यहाँ कन्वर्ट करके इन्वेस्टमेंट करेंगे तो हमें मिलेगा एक लाख आठ हजार डॉलर। पर ये जो एक लाख आठ हजार डॉलर है इसको बेचेंगे तो उसके लिए हमारे पास कोई कवर्ड नहीं है। कवर्ड मतलब रिस्क को, रिस्क हो सकता ना यार, कहीं डॉलर का रेट कम ना हो गया हो तो। अगर एक लाख आठ हजार मिलता है खुशी है, पर एक लाख आठ हजार जो डॉलर मिलेगा, मिलेगा रेट कम हो गया तो आप बर्बाद हो जाओगे। काश उसके लिए हम कुछ कवर्ड करके लग रहे, फॉरवर्ड कवर करके रखते ना, इसलिए इसका नाम है COVERED INTEREST ARBITRAGE, कवर्ड। एक और होता अनकवर्ड, अनकवर्ड मतलब समझ गए ना, ठीक है सर, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट नहीं करेंगे तो अनकवर्ड। सर अभी सिर्फ कवर्ड की बात करो, मुश्किल टॉपिक है, इधर उधर क्यों भाग जाते हो, चलो वापस आते हैं कवर्ड। सर क्या अगर एक बार पढ़े कि क्या लिखा हुआ है, यस एक बार पढ़ते वो लैंग्वेज क्या लिखा हुआ है, as per interest rate parity, ठीक, forward rate should be based, should be on the basis of interest rate, interest rate. जो फॉरवर्ड रेट होता है ना, फॉरवर्ड रेट वो किस बेसिस पे होना चाहिए, इंटरेस्ट रेट के बेसिस पे होना चाहिए। बट एक्चुअल जो फॉरवर्ड रेट है वो डिफर हो सकता है किससे, थियोरेटिकल फॉरवर्ड रेट से, वही मैंने बात किया है। That is forward rate calculated as per IRP. Theoretical forward rate बोलूं या forward rate calculated as per IRP बोलूं, एक ही बात है। In this situation there is a possibility of covered interest arbitrage. ठीक है, ठीक है सर, यहाँ तक तो बात समझ में आई। सर एक बात और पूछ सकते हैं आपसे, अगर आपको बुरा ना लगे तो पूछो। सर अगर ये, अगर ये मान लो, मान लो 61 होता तो क्या होता, 61 होता तो क्या होता, अब बता दो सर, मान जाएँगे। सुनो, अगर ये 61 होता, होना चाहिए 62, तो फिर इधर इन्वेस्टमेंट करने का कोई फायदा नहीं है। इधर इन्वेस्ट 61 में हमें तो 62 से कम में कर नहीं बिकना चाहिए, पर ये बैंक 61 का बेच रहा है, तो सर इधर इन्वेस्टमेंट करने का कोई फायदा नहीं। सर इधर इन्वेस्टमेंट करेंगे, ठीक है कर लो, है 60 लाख रुपए सर करूँ, मैंने कहा 60 लाख रुपए मैं अपना पैसा खर्च नहीं करूँगा, मैंने फिर 60 लाख रुपए पहुँचा दिया घर, मैंने कहा अपना नहीं। तो अब सर पैसे कहाँ से उठाओगे, यहाँ की बैंक यूएस।
अच्छा, मैंने कहा बैंक बैंक प्लीज आप क्या मुझे एक लाख डॉलर उधार दे सकते हो? रेट क्या चल रहा है? साठ रुपए। तो ये वाली बैंक बोलती एक लाख आठ हजार डॉलर देना पड़ेगा। मैंने कहा मैं दे दूंगा ना, क्यों चिंता कर रहे हो, मैं एक लाख आठ हजार डॉलर दे दूंगा। बोले ठीक है, एक साल बाद मुझे एक लाख आठ हजार डॉलर देना पड़ेगा। जो एक लाख डॉलर उसको कन्वर्ट कर दिया, साठ लाख रुपए मिला और यहां इस बैंक में जमा कर दिया साठ lakh into one point one two sixty seven lakh twenty thousand. मुझे मालूम है कि एक साल बाद यहां मुझे sixty seven lakh twenty thousand मिल जाएगा। इंटरेस्ट का काम खत्म हो गया। यहां की बात करूं सर, यहां हमें एक लाख आठ हजार डॉलर अब बैंक वाले को चुकाना पड़ेगा। ओहो, कहां से लाओगे सर? अगर रेट बढ़ गया तो आप तो बर्बाद हो जाओगे। मैं क्यों बर्बाद हूं, मैं कवर कर लूंगा ना खुद को। कहां से कवर करोगे? इस बैंक से। और इस बैंक से मैं 61 के हिसाब से डॉलर खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट करूंगा। सर बिड रेट, मैंने कहा ना बिड और आस्क की कसम से बात मत करो, रुक जाओ ना यार, थोड़ा पहले समझ तो लो। तो सर 61 के हिसाब से हम खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट कर लेंगे, ठीक है। तो आज के दिन मैंने क्या काम किया, आज के दिन पहला दिन क्या काम किया, एक लाख आठ हजार डॉलर, एक लाख आठ हजार डॉलर यहां से, यहां से एक लाख डॉलर बोरो करके रुपया में कन्वर्ट करा के यहां इन्वेस्टमेंट कर दिया पहला दिन। और एक कॉन्ट्रैक्ट किया इस बैंक से कि प्लीज मुझे जरूरत पड़ेगी एक साल बाद एक लाख आठ हजार डॉलर, प्लीज आप बेच दोगे ना 61 के हिसाब से। और इन्होंने कहा हाँ बेच देंगे। आज का दिन खत्म हो गया। एक साल बाद ये बैंक चिल्ला चिल्ला कर बोल रहा पैसे वापस करो, पैसे वापस करो। मैंने कहा पैसे वापस कर रहा हूं, मेरे पास डॉलर रखे हुए हैं। मैं यहाँ इस बैंक पहुंचा, मैंने कहा फटाफट से, सॉरी इस बैंक से तो सॉरी सॉरी गलती होगी, इस बैंक में मैंने पैसा इन्वेस्टमेंट कर रखा है, इस बैंक से उधार ले रखा, तो अब ये चिल्लाएगा कि प्लीज पैसे वापस कीजिए ना एक लाख आठ हजार। मैंने कहा जी कर रहा हूं, कर रहा हूं, रुक जाओ, मुझे इसको वापस करना है एक लाख आठ हजार डॉलर। यहां की बैंक से sixty seven lakh twenty thousand, sixty seven lakh twenty thousand जो है वो उठा लूंगा, उठा लिया। और उसका मैंने 61 के हिसाब से मुझे एक लाख आठ हजार, सिक्सटी वन के हिसाब से एक लाख आठ हजार इंटू सिक्सटी वन, तो सर मुझे sixty five lakh eighty eight thousand, या फिर आप ऐसे ना करना चाहते हो डॉलर में, क्योंकि आंसर रुपीज में नहीं मांगता, डॉलर में ही मांगता। तो सर sixty seven lakh twenty thousand जितना भी पैसा मिला है उसको हम डॉलर में कन्वर्ट करवा लेते हैं। Sixty seven lakh twenty thousand divided by sixty one, तो सर डॉलर में कन्वर्ट करने पे आ गया एक लाख दस one one zero one six three point nine, इतना डॉलर मुझे मिल गया और मुझे वापस एक लाख आठ हज़ार डॉलर करना पड़ गया, तो माइनस एक लाख आठ हज़ार, तो प्रॉफिट हो गया two one six three point nine का प्रॉफिट हो गया। ठीक ठीक है सर, मतलब इसको हमने डॉलर में कन्वर्ट कराया, यस। इस हिसाब से भी आप कम काम कर सकते हो कि वो जो रुपया मिलेगा, वो जो रुपया मिलेगा उसको हम डॉलर में कन्वर्ट करवाएँगे। वो आईआरपी के हिसाब से मैं आपको बता दूँगा कि वहाँ हर चीज़ को रुपया में दिखाना जरूरी नहीं होता, वो डॉलर में, तो मैंने डॉलर में बता दिया, कोई दिक्कत की बात नहीं होगी। ठीक है सर। तो अभी अभी थोड़ी बहुत बातें हमें समझ में आई। सर इसको रुपीज़ में भी दिखा सकते कि रुपीज़ में भी दिखा सकते थे, कैसे दिखा सकते हो समझा देता हूँ। एक लाख आठ हजार डॉलर खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट कर लेते तो एक लाख आठ हजार इंटू सिक्सटी वन, तो हमें इसमें से पैंसठ लाख अट्ठासी हजार खर्च करना पड़ गया, minus sixty seven lakh twenty thousand, तो हमारे पास एक लाख बत्तीस हजार का आर्बिट्रेज गेन हो गया इन रुपीस और in dollar two one six three point nine one. चाहो तो आप इसको मल्टीप्लाई कर दो सिक्सटी वन से, two one six three point nine one into sixty one, तो आंसर अप्रोक्स यही आ जाएगा। खैर अभी आप कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। आर्बिट्रेज गेन सर डॉलर में दिखाना होता कि रुपीज़ में, वो मैं बाद में डिस्कस करूंगा, उस पर मत जाओ। इंस्टीट्यूट ने ऐसे भी दिखा दिया है और बाद में उसको रुपीज़ में भी कन्वर्ट कर दिया। आईसीए अभी सिर्फ एक मुद्दे की बात है सर। मुद्दे की बात क्या है? मुद्दे की बात बस इतनी है कि क्या आपको पता लग पा रहा है, आपको आर्बिट्रेज समझ में आया? सर वो तो समझ में आया। क्या आपको पता लग गया कि इन्वेस्टमेंट कहाँ करना है? यस सर, यहाँ इन्वेस्टमेंट करना है कि ये रेट पर डिपेंड करता है सर। ये रेट अगर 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 sir actual rate, actual rate ज़्यादा है तो इधर इन्वेस्टमेंट, अगर एक्चुअल रेट कम है तो इधर इन्वेस्टमेंट। बड़ा आसान तो है सर। यस ठीक है, this arbitrage. लेकिन समस्या है सर, अब क्या समस्या? ये और ये इंस्टीट्यूट आईसीएआई ऐसे सॉल्व नहीं करता। सबसे मुश्किल काम है कि ये डिसाइड करना कि हमें बोरो कहाँ से करना है और इन्वेस्टमेंट कहाँ से करना है। सर मुश्किल कैसे? तो बड़ा आसान लग रहा है। नहीं बेटे, हमें आईसीएआई के हिसाब से चलना पड़ेगा। मेरे पास अनगिनत तरीके हैं, मैं फॉरवर्ड रेट निकाल के भी कोशिश कर सकता हूँ, मैं इंटरेस्ट रेट निकाल के भी बता सकता हूँ कि कहाँ इन्वेस्टमेंट करना है। पर इंस्टीट्यूट क्या कर रहा है? इंस्टीट्यूट करता है प्रीमियम या डिस्काउंट को कंपैरिजन करता है इंटरेस्ट रेट डिफरेंस से।
और मुझे भी वैसे ही करना पड़ा। मेरी बात समझना, सबसे इंपॉर्टेंट प्रोसेस नहीं है कि हम यहाँ से पैसे उधार लेंगे, उसको डॉलर में कन्वर्ट कराएँगे, डॉलर को इन्वेस्टमेंट कर देंगे, फिर उससे जो पैसा आएगा वो तो आप कर लोगे, वो तो मैं सिखा दूँगा। इंपॉर्टेंट क्या है? इंपॉर्टेंट है कि पता कैसे लगाए कि इन्वेस्टमेंट यहाँ करना है। पहला तरीका मैं आपको बता चुका हूँ, फॉरवर्ड रेट निकालो और उसके हिसाब से डिसाइड करो कम है कि ज़्यादा। सर ये मजा आ गया समझ में, पर काश मैं ऐसे ही करवा पाता, मैं ऐसे नहीं करवा सकता, उसकी वजह मुझे आईसीएआई को फॉलो करना पड़ेगा। दूसरा तरीका, मैं रेट ऑफ इंटरेस्ट निकाल लेता, याद है आईआरपी करवा रहा था तो कभी डॉलर का इंटरेस्ट रेट मिसिंग था, कभी वो निकाल लेता आईआरपी के हिसाब से और उसके हिसाब से डिसाइड कर लेता, पर वैसा भी आईसीएआई ने नहीं किया है। और भाई साहब मुझे आपको पास करवाना है, मुझे कॉन्सेप्ट अपनी जगह, पास होना अपनी जगह, मुझे पास करवाना। तो सर कैसे करेंगे? अब मैं किसी दूसरे तरीके से समझाने की कोशिश करूंगा। सर बहुत टाइम लग जाएगा इसमें, लग जाने दो। इतना जो आपने समझाना सफिशिएंट है, काफी कुछ बातें हो चुकी है हमारी, ज्यादा अच्छा हिम्मत दिखाए सर, दिखाते हैं और कहीं और नहीं, इस एग्जाम्पल के थ्रू मैं हिम्मत दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, कुछ समझाने की कोशिश करूँ। टाइम लगेगा, अभी भी टाइम लगेगा कि सर यस, पर एक्सपर्ट हो जाओगे, लग जाने दो टाइम। मैं मान के चल रहा हूं ये है ही नहीं, ये है ही नहीं। क्या फॉरवर्ड रेट निकाल सकते हो एज पर आईआरपी? आईआरपी लिखना नहीं है, लिखना जो होगा मैं लिखूंगा। मैं कह रहा हूं क्या फॉरवर्ड रेट निकाल सकते हो as per interest rate parity? Sir अभी तो निकाला था। हाँ मैं फिर से आपसे एक बात कर रहा हूँ सर, इतना टाइम क्यों लग रहा है आपको समझाने में? क्योंकि मैं चाहता हूँ कि मैंने आईसीएआई के हिसाब से, आप आईसीएआई ने जैसा करवा रखा वैसा आपको करवा दूँ, मेरी चिंता पूरी तरह से खत्म हो जाएगी। ठीक है, हाँ सर निकाल सकते हैं। F S is equal to one plus R A और वन प्लस आर बी, यही होता है। मतलब सर एफ, एफ ये वाला नहीं चाहिए मुझे, मुझे किसके हिसाब से चाहिए? आईआरपी के हिसाब से। F divided by rupees sixty is equal to one plus R A, मतलब वन ईयर का ही है तो सर यहाँ रुपीस का रेट आएगा one point one two one point zero eight F is, ये दोनों मल्टीप्लाई ये डिवाइड।
Sixty into one point one two divided by one point zero eight, तो ये आ गया rupees sixty two point two two two. Sir ये ऑलरेडी निकाला हुआ है, यस, पर मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, सुनना ध्यान से। दो चीजें दोनों को इक्वेट करने की कोशिश कर रहा हूँ। अब मुझे आपका फोकस चाहिए, थोड़ा सा डेरिवेशन ऑफ फोकस चाहिए। यस सर, ठीक है, अब चाहो तो लिख सकते हो। मैं आपसे बोल रहा हूँ F divided by S is equal to one plus R A divided by one plus R B. कोई दिक्कत है यहाँ तक सर? अगर एफ हमने जो निकाला हमारे हिसाब से वो निकाला था 62, फिगर में भी लिख लेता हूँ, बच्चों को ये अलजेब्रा समझ में नहीं आता, मुझे भी नहीं आता भाई, इसलिए मैं फिगर लिखता हूँ, मुझे अच्छा लगता। डिवाइडेड बाय 60, और यहाँ था सर 1.12 और यहाँ था 1.08। कोई दिक्कत है यहाँ तक? कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। अब मैं आपसे कहता हूँ अगर मैं इसको ऐसे लिखूँ 62.222 divided by 60 minus 1 is equal to 1 plus R A 1 plus R B minus 1। कोई दिक्कत? इधर भी माइनस वन किए सर, कोई प्रॉब्लम नहीं सर, आप चलते जाइए बस। सर कर क्या रहे हो? काश आप, मैं बस ये निकालने की कोशिश करूंगा कि आईसीएआई जो कहता है कि कहाँ इन्वेस्टमेंट करे और कहाँ से बोरिंग करे, वो इसके थ्रू निकालता है, और मैं वही चीज आपको सिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि एक्चुअल में वो करता क्या है। ठीक है, ठीक है सर, एग्री। 62.222 divided by 60 minus 1 is equal to 1.12 divided by 1.08 minus 1। अभी कोई दिक्कत नहीं। क्या एलसीएम निकाला जा सकता सर? यहाँ आपने गलत नहीं लिख दिया वही चीज? ओके सर, यहाँ होना चाहिए था एफ एस माइनस वन, ठीक है। तो एलसीएम क्या आ गया? एस एस से एस कटा तो यहाँ एफ माइनस, यहाँ वन बाई वन है तो यहाँ कैसे F one plus R A minus one plus R B और यहाँ वन प्लस आर बी।
या फिर इसको ऐसे लिखूं तो 62.222 minus sixty divided by sixty is equal one point one two divide minus one point zero eight divided by one point zero eight. कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं सर, चलते जाओ। अब मुझे नहीं चलना, अब मेरे काम की चीज़ सुनना, मेरे काम की चीज़। क्या ये फॉर्मूला आपका कहीं देखा हुआ है? हाँ सर, ये तो निकला प्रीमियम कौन सी करेंसी में सर, जिसका रेट दिया है, और रेट किसका दिया है, डॉलर का, तो सर इसको हम बोलते हैं premium in dollar, premium in dollar, ठीक। और पता है इसको भी कुछ बोला जाता है, एक्चुअल में इसको बोला जाता है interest rate difference, interest rate difference. और मुझे बताओ ये क्या है सर? ये सर प्रीमियम इन डॉलर है, premium in dollar, dollar premium पर है। और ये क्या है? Interest rate difference. क्या ये दोनों इक्वल होना चाहिए? यस, इक्वल होना चाहिए। अगर forward rate as per IRP है तो ये दोनों इक्वल होना चाहिए, लेकिन फॉरवर्ड रेट जो दिया रहेगा वो ये नहीं दिया रहेगा, फॉरवर्ड रेट तो कुछ और दिया रहेगा। अगर यहाँ फॉरवर्ड रेट कुछ और दिया रहेगा तो फिर आर, फिर ये दोनों इक्वल नहीं होगा और फिर आर्बिट्रेज की पॉसिबिलिटी हो जाएगी। ठीक है सर, इंटरेस्ट रेट डिफरेंस तो 12 माइनस आठ, चार परसेंट होना चाहिए ना। हाँ, अप्रोक्स चार परसेंट होना चाहिए, ऐसा आईसीएआई लिखता है, लेकिन कभी धोखा हो जाएगा मालूम है। ठीक है सर, रुको रुको सर, रुको रुको। इसका नाम है premium in dollar, dollar premium पर है भाई, जिसका प्रीमियम, और इसका नाम है interest rate difference, interest rate difference. सवाल ये है कि अगर यहाँ ये दोनों इक्वल होना चाहिए, आईआरपी के हिसाब से ये दोनों इक्वल, लेकिन जहाँ ये दोनों इक्वल नहीं हुआ, इक्वल नहीं हुआ तो फिर यहाँ आर्बिट्रेज की पॉसिबिलिटी है। ठीक है, मतलब फॉरवर्ड रेट कुछ और हुआ तो आर्बिट्रेज की पॉसिबिलिटी है। ठीक है, पर ये इक्वेशन पे हम काम नहीं करेंगे, तो हम सर कौन सी वाली इक्वेशन पे काम करेंगे, ध्यान से समझना। हम अगर मैं आपसे कहूं, हम इतना ना लिखें, हम इसको हटा दें और बस हम इसी पे जाएं, इसको इंटू हंड्रेड भले बाद में कर लो, इंटू हंड्रेड परसेंटेज में लाने के इंटू हंड्रेड, तो भी क्या हम इसको प्रीमियम एंड डॉलर बोल सकते हैं? हाँ सर। और इसको क्या बोल सकते हैं? इंटरेस्ट रेट डिफरेंस। क्यों बड़े फॉर्मूले पे चले जाएंगे? It means अगर आप कैलकुलेटर उठाइए और 62.222 mine divided by 60 minus one into hundred करोगे तो 3.704 आ रहा, और आप 3.704 परसेंटेज पर अगर आप नॉर्मल करते हो F minus S divided by S into hundred, तो भी क्या यही आंसर आएगा? यही आंसर आएगा। तो हम इतना बड़ा ना लिख के हम ऐसे भी लिख सकते हैं। यहाँ तक ठीक है? ठीक है सर, यहाँ तक ठीक है। अब आगे बोलिए करना क्या है। This is most important. अब कुछ, कुछ समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, कुछ समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, प्लीज़ हाथ जोड़ के विनती है, बस यहाँ समझ लिए तो बात समझ में आ जाएगी। ठीक है सर, बोलो क्या बोलना है सर। यह premium in dollar, premium in dollar, इसका मतलब ये क्या कहना चाहता है? ये कहना चाहता है डॉलर प्रीमियम पे है इसलिए यहाँ इन्वेस्टमेंट करो। और इंटरेस्ट रेट डिफरेंस क्या कहना चाहता है कि सर रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है वो इंडिया में ज़्यादा है, यूएस की अपेक्षा इंडिया में रेट ऑफ इंटरेस्ट ज़्यादा है, तो इंडिया में इन्वेस्टमेंट कीजिए। ध्यान से समझ रहा मैं जो बोल रहा हूँ, बड़ी इंपॉर्टेंट चीज। ये क्या बोल रहा है सर? ये बोल रहा है डॉलर प्रीमियम पर है इसीलिए यूएस में इन्वेस्ट करें, ये बोल रहा है। ठीक है। और यहाँ रेट ऑफ इंटरेस्ट कहाँ का ज़्यादा है सर? डॉलर प्रीमियम पे, मतलब डॉलर का तो रेट ऑफ इंटरेस्ट कम ही होगा, you India का रेट ऑफ इंटरेस्ट ज़्यादा है। तो ये क्या बोल रहा है, इंडिया में रेट ऑफ इंटरेस्ट ज़्यादा है इसलिए इंडिया में इन्वेस्ट कीजिए।
और दोनों इक्वल है तो कहीं भी इन्वेस्टमेंट करो, डजेंट मैटर। ठीक, सवाल ये है कि कौन जीतेगा, इंटरेस्ट रेट डिफरेंस जीतेगा कि प्रीमियम इन डॉलर जीतेगा? जो जीतेगा उधर इन्वेस्ट। सर जीतेगा मतलब जिधर ज्यादा आएगा उधर इन्वेस्ट। तो मतलब सर, मतलब अगर ये 62 की जगह 65 होता, क्या ज्यादा था सर? इधर ज्यादा था, इधर ज्यादा था तो इधर इन्वेस्ट, इधर से बोरो। सर अगर ये 61 आता तो इधर कम आता, इधर जाता था तो इधर इन्वेस्ट। किधर ज्यादा आ रहा है, जिधर ज्यादा आ रहा है उधर इन्वेस्ट। सर लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हो, जिधर ज्यादा आ रहा है उधर इन्वेस्ट। It means हमें देखना पड़ेगा यहाँ कि, और एक्चुअल में आईसीएआई निकालता भी यही है, वो निकालता प्रीमियम इन डॉलर और निकालता इंटरेस्ट रेट डिफरेंस। हालांकि वो इंटरेस्ट रेट डिफरेंस 12 माइनस आठ चार परसेंट निकाल देता, पर हम ऐसा नहीं निकालेंगे। टेक्निकली चाहो तो साइड में निकाल के रख देंगे अगर कोई डिस्प्यूट नहीं होगा तो, पर मैं टेक्निकली ये गलत है, 12 माइनस आठ चार नहीं होता, वो तो मैं आपको यहाँ दिखा दिया इंटरेस्ट रेट डिफरेंस। ठीक है, तो आगे से अब सबसे पहले जब भी कवर्ड INTEREST ARBITRAGE का क्वेश्चन आएगा, कवर्ड INTEREST ARBITRAGE का पहला काम होगा आपको डिसाइड। सर इसमें हम ट्रायल एंड एरर नहीं कर सकते कि इधर से उठाए उधर इन्वेस्ट करें, उधर से उठाए तो दिखेंगे किसमें ज़्यादा प्रॉफिट आ रहा है, किधर गेन आ रहा है। ये टाइम पास यहाँ नहीं होगा, क्योंकि इसमें आप आईसीएआई ने भी बताया है एक्चुअल में कि डिसाइड करो सबसे पहले किधर इन्वेस्टमेंट करें, तो हम वैसे ही करें। तो तैयार हो आप? यस सर। करें एग्जाम्पल खत्म। ये लिख लिया है क्या? चलो लिख लो दो मिनट में, दो मिनट नहीं दो सेकंड में, इतना टाइम तो है नहीं दो मिनट का। लिख लिया? यस। अब हम बनाने जा रहे हैं क्वेश्चन। सर इसकी अब जरूरत है क्या? अब इसकी भी जरूरत नहीं है। हाँ, अब आप तैयार हो? यस, अब हम पूरी तरह से तैयार है और हम बना रहा है कवर्ड INTEREST ARBITRAGE। मान लो कुछ लिखा ही नहीं था, कुछ पढ़ा ही नहीं है, अब हम क्वेश्चन पढ़ने जा रहे हैं। एग्जाम्पल नंबर 57, ठीक, चलो देखते हैं। स्पॉट रेट दिया है, 1 ईयर फॉरवर्ड रेट दिया, इंटरेस्ट रेट दिया, यूएस का रेट दिया। Calculate arbitrage gain if you can borrow rupees 60 lakh और डॉलर 1 लाख। तो सबसे पहला काम क्या होगा? पहला काम आपको ये डिसाइड करना पड़ेगा कि वो बोल रहा है, सुनो बोलेगा ऐसा, आप 60 लाख रुपया बोरो कर सकते हो या इक्विवेलेंट डॉलर्स। जरूरी नहीं है कि हर बार वो आपको बताए कि नहीं एक लाख डॉलर बोरो कर सकता है, या फिर बोल सकता है ऐसा इक्विवेलेंट डॉलर। या तो आप 60 लाख रुपए बोरो करो इंडिया से, या वो नहीं करना तो यूएस से एक लाख डॉलर बोरो करो। इक्विवेलेंट डॉलर बोलेगा तो आपको कन्वर्ट करके खुद को सोचना पड़ेगा। हालाँकि इस क्वेश्चन में ऐसी कोई बात नहीं है, इसमें दिया हुआ है, ठीक है। आगे एक आध क्वेश्चन आएगा जिसमें कहेगा कि 60 लाख रुपए या इक्विवेलेंट डॉलर, तो उतना हम समझ जाएँगे। एक बात अभी भी रोका है मैंने, अगर बिड आस्क हो तो क्या हो, अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट बोरिंग और डिपॉजिट हो तो क्या हो, उसकी अभी जरूरत नहीं है। अभी हमें एग्जाम को टारगेट लेके चलना है, Exam Oriented, ठीक। तो सबसे पहला काम क्या करना है, सबसे पहला काम है calculation of premium in currency या प्रीमियम इन कौन सी करेंसी है, dollar, and interest rate difference. Calculation of premium और डिस्काउंट भी लिख सकते हो in dollar and interest rate difference. One by one कर रहा हूँ। तो सबसे पहले प्रीमियम इन डॉलर, सब फॉर्मूला लगाना की जरूरत नहीं है भाई, चलो ठीक है, आप भी क्या है F divided by S minus one कर देंगे और बाद में क्या कर देंगे इंटू हंड्रेड परसेंटेज में लाना है। बोलो एफ कितना है सर, एफ है sixty one point five zero, sixty one point five zero, S है सिक्सटी माइनस वन और परसेंटेज में लाना है तो इंटू हंड्रेड। और अगर ये सर सिक्स मंथ का होता तो हम एनुअलाइज कर लेते, कोई मुश्किल काम नहीं। पहले कॉन्सेप्ट पे जाओ, sixty one point five, sixty one point five divided by sixty minus one into hundred, answer आ गया टू पॉइंट फाइव परसेंट। साल भर का हमको निकालना होगा, यहाँ मैं पर एनम लिख देता हूँ, ठीक है। अब क्या निकालना पड़ेगा, इंटरेस्ट रेट डिफरेंस। इसके equivalent one plus R A, याद है इधर रुपीस का है तो ऊपर भी रुपीस का आएगा, ये मैं अब समझाऊँगा नहीं, ये आपको आता है। One plus R A, one plus R B minus one into hundred, तो वन पॉइंट वन टू, ये रुपीस है ना तो ऊपर रुपीस का आएगा, one point zero eight minus one into hundred.
तो आंसर आ गया three point seven percent per annum. ICAI क्या लिखता है? आईसीएआई के हिसाब से बारह माइनस आठ इज इक्वल टू चार percent interest rate difference ICAI ये लिखता है। हालाँकि इस बार हमारा डिसीजन आईसीएआई हमारे डिसीजन में बहुत ज़्यादा अंतर नहीं आएगा, अंतर के आएगा ही नहीं, क्योंकि अभी क्या प्रीमियम कम है, यस इंडिया में ज़्यादा रेट चल रहा है, यस चार, चार परसेंट ज़्यादा चल रहा है, जबकि जो डॉलर है उतना प्रीमियम पे नहीं है, तो इंडिया में इन्वेस्टमेंट करो। अगर मैं 3.7 भी लेता हूं तो इंडिया में इन्वेस्टमेंट करो, अगर 4 भी लेता हूं तो इंडिया में, लेकिन गलती से ये 3.9 आ जाता तो आईसीएआई का खेल खत्म हो जाता, फिर तो यहाँ दिक्कत हो जाती है ना। सर एक्यूरेट कौन सा? एक्यूरेट ये है, ये क्या है? अप्रोक्सीमेट है। आईसीएआई अपने क्वेश्चन में अप्रोक्सीमेट करता है। सर हमें क्या करना है, लिख लो यहाँ आईसीएआई का भी लिख दो, क्या फर्क पड़ता भाई, हमको मालूम है इन्वेस्टमेंट इधर ही करना है। जहां फंसोगे ना, फंसोगे फिर आईसीएआई, हालांकि ऐसा कोई क्वेश्चन है आया नहीं जिसमें फंसने वाला नौबत आएगा, ठीक ठीक है। सर डिसीजन कैसे लेंगे, तो यहाँ लिखूंगा मैं एक्शन, क्या लिखेंगे, प्रीमियम इन, या यहाँ लिख interest rate difference is more than, बाकी जो लिखना लिख लो। Interest rate difference is more than, ज्यादा है किससे, प्रीमियम इन डॉलर। यहाँ चाहो तो फिगर भी लिख सकते हो, अ, मतलब यहाँ लिख सकते हैं, हम मेन क्वेश्चन में करेंगे, वैसे एग्जांपल चल रहा है, यहाँ लिख सकते हैं 3.7 और यहाँ लिख सकते हैं 2.5। इन्वेस्टमेंट कहाँ करना है सर, इन्वेस्टमेंट इंडिया में करना, बोरो फ्रॉम यूएस, और यूएस से तो डॉलर बोरो करेंगे, borrow dollar 1 lakh from US and invest in India. Sir हो गया क्या आर्बिट्रेज? हुआ नहीं है अभी तो, सिर्फ आपने ये डिसाइड किया कि कहाँ हमें बोरो करना चाहिए और कहाँ से हमें इन्वेस्ट करना चाहिए, कहाँ हमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, कहाँ से बोरो करना चाहिए। अब आ जाएगा प्रोसेस, 8 नंबर के लिए तैयारी है भाई साहब, ठीक है सर। सर स्टार्ट करें प्रोसेस, यस।
ARBITRAGE PROCESS। पहला काम आज, टुडे, पहला डॉट और dollar one lakh from USA at the rate eight percent per annum for one year. Borrow किया, उसके बाद sell dollar one lakh at spot rate, कितना रुपए मिल जाएगा? आज सर हमें मिल गया साठ लाख। साठ लाख को क्या करोगे? इन्वेस्ट कहाँ? In India at the rate twelve percent per annum for. ये तीन काम तो कर लिया, डॉलर बोरो किया, बेचा, साठ लाख रुपए आया, इन्वेस्टमेंट किया, एक काम और बचा है सर। क्या क्या फ्यूचर में डॉलर हमको वापस करना पड़ेगा? हाँ, तो खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हैं, contract to buy dollar at forward rate, one year forward rate, one year forward rate. ठीक है, ठीक है सर। अब क्या होगा आफ्टर वन ईयर? इतना एग्जाम्पल करना है अभी। हाँ जी, एक साल बाद क्या होगा फटाफट से करो, लिखो आप। थोड़ा सा मैं क्वेश्चन देख लेता हूँ सर। एक lakh cash inflow cash outflow करके कर लो, कोई दिक्कत नहीं।
क्लास ओवर करने से पहले मैं सोच रहा हूँ आपको होमवर्क दे देता हूँ। चलो कोई बात नहीं, होमवर्क आज नहीं दूंगा, आप चिंता मत करो, एक बार कॉन्सेप्ट्स कर लीजिए, बात खत्म। अभी क्या होगा, अब हो जाएगा कैश इनफ्लो इन रुपीस, क्योंकि जो इन्वेस्टमेंट किया पहले वो पैसा आएगा। कितना आएगा? Sixty lakh into one point one two, sixty lakh into one point one two, तो आ गया sir rupees sixty seven lakh twenty thousand by dollar at forward rate, rupees sixty seven lakh twenty thousand divided by किस रेट पे बुकिंग हुई थी हमारी, फॉरवर्ड रेट कौन सा है, फॉरवर्ड रेट है सिक्सटी वन पॉइंट फाइव, तो sixty seven lakh twenty thousand divided by sixty one point five, तो सर यहाँ के dollar one zero nine two six eight point two nine three, और यहाँ जाएगा रिपेमेंट ऑफ लोन, लोन जो लिया था कितना लिया था, डॉलर एक lakh into one point zero eight, dollar एक लाख आठ हज़ार वापस जाएगा। आर्बिट्रेज गेन आ गया dollar one zero nine two six eight point two nine three minus dollar एक लाख आठ हज़ार, तो सर ये आ गए dollar one two six eight point two nine three.
ठीक है जी, ठीक है सर, तो बात खत्म हो चुकी है। अभी बात खत्म नहीं हुई है साहब, जब करवा रहा हूँ तो सारी चीज़ें क्लियर कर दूँ ना। ठीक है, यहाँ तक बात समझ में आ चुकी है क्या? हाँ सर, यहाँ तक काफ़ी कुछ बात समझ में आ चुकी है, लेकिन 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 अभी भी समस्या है, ऐसी नहीं कि समस्या खत्म हो गई। यहाँ ये चीज़ समझ में आ गई थी, आईसीएआई का हमने समझ लिया। यहाँ क्या चक्कर था सर, यहाँ ऐसा भी तो किया जा सकता ना सर। सुनो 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 सर, ऐसा नहीं कर सकते कि सुनो सर सुनो सर, क्योंकि हमारे पास इंडिया से आ गया sixty seven lakh twenty thousand और हमें यूएस वाले को चुकाना है एक लाख आठ हजार, तो हमें ज़्यादा क्यों खरीदे, हम एक लाख आठ हजार डॉलर ही खरीद लेते हैं। जबरदस्ती sixty seven lakh twenty thousand पूरे के पूरा का डॉलर खरीद रहे हैं। मैंने एक, अब यहाँ जो क्वेश्चन है, यहाँ जो एग्जाम्पल समझा था, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आप इंडिया के ही रहने वाले हो, पहली बात। मतलब सर, मतलब मैं कहता हूँ हो सकता है आपका यूएस में भी बिजनेस चल रहा हो, आपने वहां से उधार लेकर इधर इन्वेस्टमेंट किया है। अगर आप यूएस से बोरो कर रहे हैं तो आप डॉलर में आंसर दिखाइए, अगर आप इंडिया से बोरो कर रहे हो तो आप रुपीज में आंसर दिखाइए, दिक्कत क्या है आपको? बात समझ में आ रही है? पर अगर आप कह रहे हो कि हर सर हम इंडिया के रहने वाले हैं और हमने यूएस से बोरो करके इंडिया में डिपॉजिट किया, वहां से फिर हम वहां वापस कर देंगे तो बचेगा, तो हमारे पास रुपीस में आंसर चाहिए सर, सीधी सी बात है। देखो मेरी बात समझो, आईसीएआई ने अधिकतर क्वेश्चन ऐसे ही किए, आप जहां से बोरो कर रहे हो वहीं आंसर दे दो, मतलब डॉलर बोरो कर रहे हो तो डॉलर में आंसर दे दीजिए आर्बिट्रेज, अगर रुपया बोरो कर रहे हो तो रुपया में आंसर दे दीजिए। पर जो लोग, कुछ लोगों का ये कहना है कि सर हम एक लाख आठ जितना लग रहा है उतना ही डॉलर खरीदते हैं, तो एक लाख आठ हजार dollar into sixty one point five zero, तो उस हिसाब से हमें sixty six lakh forty two thousand ही खर्च करने पड़ेंगे, जबकि हमारे पास पैसा आ गया था sixty seven lakh twenty thousand, तो हमें minus sixty seven lakh twenty thousand, तो हमें सेवेंटी एट थाउजेंड का आर्बिट्रेज गेन है, पर ये रुपीस में, रुपीस में हमने किस में निकाला, डॉलर में। अगर इस डॉलर को फॉरवर्ड रेट से मल्टीप्लाई कर दो, बारह सौ अड़सठ point two nine three into sixty one point five, तो भी आंसर उतना ही आएगा सेवेंटी एट थाउजेंड। सर अभी आप कंक्लूड करो बात को, ये बताओ कि हमें करना कैसे है, आईसीएआई ने क्या कर रखा। करना तो एक बात क्लियर कट हो गई कि करना तो ऐसे ही है जैसे हमने किया है। अगर हम डॉलर में बोरो करते हैं तो हमें आंसर डॉलर में ही दिखाना है, अगर हम रुपीस में बोरो कर रहे हैं तो आंसर रुपीस में बताना है, दिखाना है। यहाँ तक ठीक है। आईसीएआई ने लास्ट में एक चीज और चिपका दिया है, वैसे नहीं करना चाहिए, मैं करवाना भी नहीं चाहता, पर उसने किया है, हर क्वेश्चन में किया लगभग 99 पर, तो मुझे भी यहाँ करवाना पड़ेगा। सर क्या, और सर अगर करेंसी कुछ और होती पाउंड डजेंट मैटर। अब देखो उन्होंने क्या किया, जब भी रुपया और डॉलर के बीच में ऐसा कुछ आता है, रुपया और पाउंड मतलब रुपीज बीच में है, तो उसने क्या किया, ये आपकी मर्जी है, करना है तो न करो, चाहो तो मत करो। आर्बिट्रेज गिवन इन रुपीस और जो डॉलर 1268.29 था उसको मल्टीप्लाई कर दिया है 61.50 से, तो ये आ गया रुपीज 78,000। आईसीएआई ने लास्ट लास्ट में ये काम कर रखा। हालाँकि मैं आपसे बोल रहा हूँ ये करना आपकी मजबूरी नहीं है, क्वेश्चन यहाँ खत्म हो चुका है, ठीक। फिर भी अगर आपके पास टाइम हो तो आप ऐसे कर लीजिएगा, नहीं भी करोगे तो कोई दिक्कत नहीं, नंबर आपको मिलेगा, मुझे ऐसी उम्मीद है, ठीक है जी। तो मैं आपको बता चुका हूँ पूरी तरह से मैं किसके साथ जा रहा हूँ, आईसीएआई के साथ। तो पहला काम अब क्या समझ में आ गया, पूरी बात खत्म करें क्या? यस। पहला काम ये समझ में आया कि सर हमें प्रीमियम इन डॉलर और इंटरेस्ट रेट डिफरेंस निकालना है, उसके बाद एक्शन लिखना है, उसके बाद फिर आर्बिट्रेज प्रोसेस करना। सर ये तो सिंपल है सर, 8 नंबर का तो मेरे ख्याल से सिंपल है। यस। तो आओ एक एग्जाम्पल और करते हैं और इसके बाद हम क्लास ओवर करते हैं, क्लास खत्म कर देंगे इसके बाद। एक एग्जाम्पल और सर, बुक के क्वेश्चन वो कल, कल की क्लास में देखेंगे ना, ठीक है सर। तो भगवान का नाम लेके एक एग्जाम्पल और करते हैं। एग्जाम्पल आपके सामने, एक बार क्वेश्चन रीड करो और कोशिश करो आप अपने मन से, नहीं तो फिर तो मैं हूँ, ठीक है। एक सेकेंड आप निकालिए, पढ़िए क्वेश्चन। अच्छा, आँख बंद कर कर कर, अब ज्यादा सोचना नहीं है, अब क्या करना है सर, यहीं करें क्या? चलो अगले पेज में चलते हैं। Calculation of premium in dollar and interest rate difference. Sir अगर करेंसी कुछ और रही तो, पाउंड वगैरह रही, पाउंड और डॉलर रहा तो आएगा ना भाई, क्वेश्चन बनाऊँगा मैं, मैंने कब कहा कि मैं क्वेश्चन नहीं बनाऊँगा, ठीक है sir. Calculation of premium in dollar and interest rate difference.
पहला काम क्या करें, premium in dollar, premium in dollar is equal to, formula हमें पता है ना, F S minus one into hundred, sixty three point two five, sixty three point two five divided by sixty minus one और into hundred, sixty three point two five divided by sixty minus one into hundred. तो सर ये आ गया, ये सिक्स मंथ का है कि वन ईयर का? वन ईयर का है दोनों। और सर सिक्स मंथ का होता तो आएगा क्वेश्चन, मैं इसको एनुअलाइज कर लूँगा, कोई मुश्किल बात नहीं। Five point four two percent per annum. रुपया का रेट ऊपर one point one two divided by one point zero eight minus one into hundred, ये तो उतना ही आएगा, थ्री पॉइंट सेवन जीरो परसेंट। और आई सी ए आई के हिसाब से बारह परसेंट माइनस आठ परसेंट इज इक्वल टू चार परसेंट, ये लिख दिया करूँगा, ठीक है। क्या अब की बात प्रीमियम इन डॉलर जाता है? यस, तो डॉलर में इन्वेस्ट करो। एक्शन, चलो ठीक है, एक्शन एक्शन आप लिख लेना। Since premium in dollar is more than interest rate difference, hence borrow from India and invest in US. इधर जाता है ना, ठीक है। अब क्या कर ले सर, अब प्रोसेस ARBITRAGE प्रोसेस कर लेते हैं। पहले बात कर रहे हैं टुडे, आज काम क्या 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 होगा टुडे। पहला डॉट, कहाँ से बोरो करने की बात है? इंडिया से सर। कितना रुपए? 60 लाख। तो सर आ जाएगा borrow rupees 60 lakhs from India at the rate 12% per annum for 1 year लिख दीजिएगा। अब जो बोरो किया 60 लाख उससे क्या करेंगे? बाय डॉलर, पिछले बार भी बाय डॉलर लिख लिया था क्या? गड़बड़ तो नहीं कर दी? सेल डॉलर लिखा था, ठीक है। Buy dollar at spot rate. अब समझ में आया, बिड आस्क भी आएगा ना तो कोई समस्या नहीं होगी सर। समस्या वो नहीं होगी, समस्या तो ये हो सकती है ना कि ये डिसाइड कैसे करेंगे, उसके लिए तो वेट करना पड़ेगा ना। Buy dollar at spot rate rupees 60 lakh divided by rupees 60, तो आपके पास कितना आ गया सर? हमारे पास आ गया 1 लाख डॉलर। सर अब क्या करेंगे? अब सेल करेंगे, सेल नहीं इन्वेस्ट, इन्वेस्ट डॉलर 1 लाख कहाँ? In US at the rate 8% per annum for 1 year. और आज ही के दिन और एक काम करना पड़ेगा सर। सर कौन सा काम करना पड़ेगा? एक कॉन्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। क्या? किस चीज का? डॉलर जो आएगा उसको बेचने का। डॉलर जो आएगा मतलब इन्वे-, इन, इन्वेस्ट कर रहे हैं ना कहाँ? यूएस में, तो वहाँ से मिलेगा ना जो डॉलर, उसको बेचोगे, ठीक है सर। तो sir contract to sell dollar at forward rate rupees 63.25।
ठीक है, अब बात कब की कर लें? After one year cash inflow. Cash inflow कैसे होगा? जो इन्वेस्टमेंट किया था कितना, डॉलर एक लाख वन पॉइंट जीरो एट, तो आ गया डॉलर एक लाख आठ हजार। ठीक है, दूसरा सेल डॉलर एक लाख आठ हजार एट रुपीज sixty three point two five, तो डॉलर एक लाख आठ हजार into sixty three point two five, तो सर टोटल रुपीस मिल गए हमें rupees sixty eight lakh thirty one thousand. अब रिपेमेंट ऑफ लोन, रिपेमेंट कितना रुपए है सर? ये कैश आउटफ्लो करके लिखे, कैश आउटफ्लो करके लिख देना, cash outflow, cash inflow, cash outflow. Sir जो सिक्सटी लाख लिया था वन पॉइंट वन टू के हिसाब से हमको वापस करना पड़ेगा, तो सर टोटल गया हमारे पास से sixty seven lakh twenty thousand. तो सर अब आर्बिट्रेज गेन आ गया ना, यस, कैश इनफ्लो है rupees sixty eight lakh thirty one thousand minus sixty seven lakh twenty thousand, तो एक लाख ग्यारह हजार रुपीस। सर इसको क्या डॉलर में कन्वर्ट करके बताना पड़ेगा? जी नहीं, आईसीएआई ने ऐसा नहीं किया और मैं करता भी नहीं। रुपीस में बोरिंग तो रुपीस में, डॉलर में बोरिंग।
तो होमवर्क के नाम से जो ब्रेक से पहले मैंने आईआरपी के क्वेश्चन दे रखा था, दो तीन ही क्वेश्चन थे, आसान से दो क्वेश्चन थे, वो कर लोगे। और इस आर्बिट्रेज का कोई ब-, आपको होमवर्क तो नहीं है, पर मैं जानता हूँ कि अगर आप बुक उठाओगे ना तो ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं है जो आप कर नहीं पाओगे। इसी दो एग्जांपल कर लिया ना, तो आईसीएआई की बात कर रहा हूँ, मेरे क्वेश्चंस की बात नहीं करूँ कि मैंने कुछ बनाया होगा वो अलग मैटर है कि मैंने बिड आस्क दोनों दे दिए, पर आईसीएआई का हर क्वेश्चन आपसे बन जाएगा, चाहे वो प्रैक्टिस मैनुअल हो चाहे कुछ भी का। दूसरी बात, सर क्या ऐसा आर्बिट्रेज पॉसिबल है प्रैक्टिकल? जी नहीं। तो सर पढ़ क्यों रहा है? मेरी बात, बहुत रेयर चांस होते हैं आर्बिट्रेज के लिए पॉइंट, पर जब तक आप पहुंचोगे ना तब तक आर्बिट्रेज हो चुका होगा। तो आर्बिट्रेज के चांसेस नहीं है, पर इससे हमको सीखने को मिल गया कि हाँ जी रेट यही होता है करके। रेट जो है फॉरवर्ड रेट वो कैसे डिसाइड होता है Interest Rate Parity के हिसाब से। कल की क्लास में कहाँ से स्टार्ट करेंगे? कल की क्लास में पहले हम इसके क्वेश्चंस बनाएंगे कवर्ड INTEREST ARBITRAGE के, एग्जाम के क्वेश्चंस, बुक के क्वेश्चंस, और उसके बाद करेंगे परचेसिंग पावर पैरिटी, और उसके बाद करेंगे इंटरनेशनल फिशर इफेक्ट। ठीक है, तो हमारा इंटरनेशनल पैरिटी खत्म हो जाएगा। Thank you so much, bye bye. जरूर करना, रिवीजन करके आना कल के लिए। ठीक है, थैंक यू।